26 अगस्त 2022 को सीजीआई एनवी रमना सेवानिवृत्त हो गए और उसके बाद 27 तारीख को जस्टिस UU Lalit, जिनका पूरा नाम है उदय उमेश ललित, उनको सीजीआई के पद पर नियुक्त किया गया है और राष्ट्रपति के द्वारा शपथ दिलाया गया है। जस्टिस UU Lalit उनचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं और ये महाराष्ट्र के सोलापुर के रहने वाले हैं। इनके कार्यकाल की बात करें तो जब से इनकी नियुक्ति हुई है उसके बाद ये केवल 75 दिन वर्क करेंगे। इनका कार्यकाल 75 दिन बाद समाप्त हो जाएगा। खास बात ये है कि ये दूसरे ऐसे सीजीआई हैं, मतलब कि मुख्य न्यायाधीश हैं, जिनको डायरेक्ट वकील से सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश के रूप में वर्क करने का मौका मिला था। इससे पहले जनवरी 1971 में तेरहवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में एम एफ सीकरी रहे हैं, जिनको वकील से डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया था। अब यहीं पर हम ये भी जान लेते हैं कि आखिर संविधान के किस अनुच्छेद में सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात कही गई है। संविधान के अनुच्छेद 124 से 147 के बीच सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात कही गई है और संविधान के यह भाग पांच में है। अब इसके बाद बात करें सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के बारे में, तो संविधान में सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की नियुक्ति किस प्रकार से होगी इसके बारे में चर्चा नहीं की गई है। केवल यह कहा गया है कि न्यायाधीश की नियुक्ति होगी, लेकिन जिस प्रकार से परंपरा अपनाई गई है उसके बारे में बात करते हैं तो जनरली ये है कि मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के लिए कई अलग-अलग न्यायाधीशों के और उसके साथ ही उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सलाह ली जाती है और यह सलाह राष्ट्रपति लेते हैं। सलाह लेने के बाद मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति होती है। भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के लिए यह परंपरा अपनाई जा रही थी 1950 से लेकर के 1973 तक। जो सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश होंगे उन्हीं को सीजीआई के पद पर नियुक्त किया जाएगा। इसके बाद 1973 में इस परंपरा में कुछ गड़बड़ियां होती हैं, क्योंकि उस टाइम पर तीन ऐसे न्यायाधीश होते हैं जो वरिष्ठ होते हैं, लेकिन उन तीनों वरिष्ठ न्यायाधीश को छोड़ करके उनके जूनियर ए एन रॉय को नियुक्त कर दिया जाता है, जिससे काफी मामला बिगड़ जाता है। इसके बाद दूसरा न्यायाधीश मामला उन्नीस सौ तिरानवे रहा है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला सुनाया कि जो वरिष्ठ न्यायाधीश हैं उन्हीं को सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया जाएगा। सीजीआई UU Lalit कुछ खास फैसले भी किए थे जो काफी चर्चा में रहे हैं। जस्टिस UU Lalit को क्रिमिनल लॉ का स्पेशलिस्ट माना जाता है, वो क्रिमिनल लॉ में स्पेशलिस्ट है। जस्टिस UU Lalit को टू जी घोटाला में पब्लिक प्रोसिक्यूटर के रूप में नियुक्त किया गया था। इसके अलावा उन्होंने तीन तलाक का फैसला भी सुनाया है। तीन तलाक के फैसले में जो बेंच का गठन किया गया था उसमें जस्टिस UU Lalit भी रहे हैं। इसके अलावा राजद्रोह मामला में भी जस्टिस UU Lalit काफी चर्चा में रहे हैं। आईपीसी की धारा 124 ए में राजद्रोह मामला संबंधित नियम है और इस नियम को लेकर के जस्टिस UU Lalit ने केंद्र सरकार से जवाब मांगा था और उनको नोटिस जारी किया हुआ था। इसके अलावा एस सी एस टी फैसला में भी ये काफी चर्चा में रहे हैं। जस्टिस UU Lalit ने यह कहा था किसी भी एससी एसटी के द्वारा किसी पर आरोप लगाया जाता है तो पहले उस आरोप की जांच की जाए, उसके बाद एफआईआर दर्ज किया जाए। तो इस मामले में इन्होंने केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया था। इसके अलावा स्किन टू स्किन फैसले को लेकर के भी इन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट के फैसले को पलटा था। उन्होंने अपने फैसले में ये कहा था, किसी भी बच्चे को गलत तरीके से छूना, गलत इरादे से छूना शोषण कहा जाएगा और वो पॉक्सो एक्ट के तहत ही आएगा। तो ये फैसला काफी चर्चा में रहा है।